Welcome to BPSC maker. दोस्तों आज है 12 अप्रैल 2022 और 12 अप्रैल 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सारे प्रश्नों की जानकारी मैं आपको यहाँ पर विस्तार पर दूंगा। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किया तो आपको बता दूं इस श्रृंखला के सारे वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। आप यहाँ पर डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स की तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। वैसी परीक्षाएं जो खास करके बिहार में आयोजित होने वाली है तो ये सारे एग्जाम के दृष्टिकोण से इस श्रृंखला के वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। अब यहाँ पर पिछले वीडियो के प्रश्न पे जाने से पहले आपका थोड़ा सा समय लूंगा, कुछ जानकारी है जो कि आपको देना है। बहुत सारे लोग यहाँ पर कमेंट करते हैं कि सर इसे कैसे ज्वाइन करें, यानी कि करंट अफेयर्स जो आप पढ़ाते हैं ये हमें सारे मटेरियल कहाँ से मिलेंगे। बहुत सारे लोग कॉल भी करते हैं, तो आपको यहाँ पर बता दूं कि इसे ज्वाइन करने के लिए एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि पिछले वर्ष जो हमारा कोर्स चला था ये टेलीग्राम पर भी चला था, लेकिन बाद में BPSC Maker App आ जाने के कारण वहां पर जो नया रजिस्ट्रेशन हो रहा था एप्लीकेशन पर ही हो रहा था, लेकिन अब ये फ्रेश स्टार्ट हुआ अप्रैल 2022 से। तो यहाँ पर आप इसे कैसे ज्वाइन करेंगे ये सारी चीजें यहाँ पर मैं आपको बतलाऊंगा। थोड़ा सा आपका समय लिया जाएगा, अब बस यहाँ पर इसे ध्यान से सुनिए। तो हमारे जितने भी करंट अफेयर्स के मटेरियल हैं ये आपको निरंतर BPSC Maker App पर रोजाना, मंथली और ईयरली बेसिस पर प्रोवाइड किया जाता है। BPSC Maker App को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, वहां पर रजिस्ट्रेशन कीजिए और लॉगिन करने के बाद वहां पर आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए दो ऑप्शन है, कह सकते हैं कोर्स को परचेज करने का। दो पैकेज यहाँ पर आपके लिए उपलब्ध कराया गया, पहला है 12 मंथ का और दूसरा है 18 मंथ का। तो दोनों में से जो भी आप परचेज करना चाहें परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर फायदा आपको ये होने वाला है, ध्यान रखिएगा, जब आप इस कोर्स को परचेज करेंगे तब से आगामी एक वर्ष तक के लिए आपके लिए वैलिड रहेगा। अगर आप बारह मंथ वाला लेते हैं तो ये बारह मंथ वैलिड रहेगा, अठारह मंथ वाला लेते हैं तो अठारह मंथ वैलिड रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अब तक जितने मटेरियल वहाँ पर एप्लीकेशन पर डाले गए हैं, यानी कि प्रीवियस जितना मटेरियल है वो भी आपको वहां पर निःशुल्क मिल जाएगा। यानी कि जो आपकी वैधता होगी उस दिन से एक वर्ष के लिए होगी जिस दिन आप यहाँ पर पेमेंट करके इसे ज्वाइन करेंगे। ध्यान दीजिए, ये कंप्लीट कोर्स है, आपके आगामी एग्जाम को देखते हुए बनाया गया है और ये आपको कहीं ना कहीं बहुत हेल्प करने वाले है। जिस प्रकार से अभी हाल ही में बीपीएससी ऑडिटर बिहार एसआई वाला एग्जाम हुआ था, हमारे मटेरियल से बहुत से प्रश्न आए थे। इसका प्रूफ आपको चैनल पर जितने वीडियो अपलोड है आप वहां से इसे ले सकते हैं। हालांकि थोड़ा सा मतलब आपको मेहनत करना पड़ सकता है, लेकिन ये मैंने एक संबंधित वीडियो भी चैनल पर अपलोड किया था, कौन कौन से प्रश्न एग्जाम में आए थे, ये चीज़ों को यहाँ से आपको समझना पड़ेगा। तो जो लोग यहाँ पर हमसे जुड़े थे पिछले वर्ष, तो वहाँ पर BPSC Maker App के थ्रू इसे रिन्यू कर सकते हैं अपने कोर्स को। ये फिलहाल हिंदी भाषा में उपलब्ध है, जो कि बिहार के सभी प्रतियोगी परीक्षा के लिए उपयोगी है। मुख्य रूप से हम बीपीएससी और सीडीपीओ पर फोकस करते हैं, हालांकि ये बिहार के सभी प्रतियोगी परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी होते हैं। तो जल्दी से BPSC Maker App को डाउनलोड कीजिए, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पर डाउनलोड करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे लोग इसे ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी यहाँ पर ज्वाइन कीजिए और इसका भरपूर लाभ उठाइए। अब यहाँ पर हम चलेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। यह प्रश्न था कि हाल ही में बिहार के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी एवं राजनीतिक बाबू जगजीवन राम की कौन सी जयंती मनाई गई है। महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रश्न की जानकारी देते हुए हमने आपको बताया था इसका राइट आंसर होगा एक पंद्रहवीं जयंती अभी हाल ही मनाई गई। अब ये जयंती किस दिन मनाई गई ये जानने के लिए आपको पिछला वीडियो चैनल पर देखना होगा। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर था हमारा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। पूरे वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक देखना है और जो वीडियो के अंत में आपसे प्रश्न पूछा जाएगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार सरकार द्वारा बिहार के कौन से उत्पाद को जीआई टैग दिलाने की प्रक्रिया की जा रही है। इस प्रश्न का यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई। यहाँ पर दो विकल्प इस प्रश्न का राइट आंसर है, इसी आधार पर हमने ऑप्शन नंबर ए यानी कि उपयुक्त में से अधिक वाले सेक्शन को चुना है। आपको इसके बारे में बता दूं, इसका राइट आंसर है option number A and B, अर्थात मिथिला का रोहू मछली और सोन की कतला, ये दोनों मछली को कह सकते हैं हाल ही में जीआई टैग दिलाने की प्रक्रिया बिहार सरकार के द्वारा शुरू की जा रही है या फिर की जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ई यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि बिहार सरकार ने मिथिला की मशहूर रोहू मछली और सोनपुर की कतला मछली को जीआई टैग दिलाने के लिए केंद्र सरकार से संपर्क करने का फैसला किया है। ये तो रही इस प्रश्न से रिलेटेड संबंधित तथ्य, लेकिन एक जो महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, हालांकि इसकी जानकारी हमने आपको इसी सीरीज के अंतर्गत दिया था। तो जीआई टैग रजिस्ट्री ने हाल ही में बिहार मखाना का नाम बदलकर मिथिला मखाना करने की याचिका को स्वीकार कर लिया है। इसकी विस्तृत जानकारी हमने आपको दिया था। आपको बतलाया था कि बिहार मखाना यानी बिहार के मिथिला क्षेत्र के मखाना को जो नाम दिया गया था जीआई टैग में, यह बिहार मखाना दिया था, लेकिन इसे बाद में बदलने पर भी कर सकते हैं याचिका दायर की गई थी और जिसे कि हाल ही में स्वीकार कर लिया गया है। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है बिहार के मखाना को जो जीआई टैग दिया गया है ये मिथिला मखाना के नाम से दिया गया है। अब यहाँ पर एक पॉइंट ये भी है कि बिहार के कतरनी चावल, जर्दालू आम, शाही लीची और मगही पान को जीआई टैग प्राप्त है। इसमें कुछ पॉइंट और भी है, यहाँ पर आप आगे वाले स्लाइड में देखेंगे महत्वपूर्ण जानकारियों को हमने एकत्रित करके लिखा है जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो जीआई टैग का जो पूरा नाम होता है ये होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। उसी चीज को यहाँ पर हमने लिखा कि जीआई टैग अर्थात जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग भारतीय संसद ने 1999 में रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट के तहत जियोग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड्स लागू किया था और इस आधार पर भारत के किसी भी क्षेत्र में पाए जाने वाली विशिष्ट वस्तु का कानूनी अधिकार उस राज्य को दे दिया जाता, दे दिया जाता है। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। किसी भी उत्पाद को जब कह सकते हैं जीआई टैग मिलता है तो उसकी एक ब्रांडिंग जो होती है विश्व लेवल पे होती है, यानी कि उसकी पहुंच जो होती है वो बड़े पैमाने पर होती है, यानी कह सकते हैं उसे एक आ, मतलब अलग नजरिए से देखा जाता है, उसकी एक महत्वता होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इसे कह सकते हैं इंटरनेशनल जो मार्केटिंग होती है वो भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। और यहाँ पे कुछ पॉइंट और भी है जो कि बिहार से संबंधित है। हमने लिखा है कि जर्दालू आम, कतरनी चावल, मगही पान के बाद शाही लीची 2018 में जीआई टैग प्राप्त करने वाला बिहार से चौथा कृषि उत्पाद है। ये भी आपको यहाँ से ध्यान रखना है। यहाँ पर हमने जीआई टैग के बारे में उसी चीज को लिख दिया कि जीआई टैग मिलने से उत्पाद की इंटरनेशनल मार्केटिंग आसान हो जाती है। हालांकि अभी ही मैंने ये बात आपको बताया था। अब यहाँ पर हमने आगे लिखा कि चीन के बाद भारत विश्व में लीची का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। जबकि अगर बात करें बिहार के दृष्टिकोण से भारत में, तो आपको ध्यान रखना है भारत में बिहार लीची उत्पादन के मामले में सबसे अग्रणी है। मुजफ्फरपुर की जो शाही लीची है पूरे भारत में काफी ज्यादा प्रसिद्ध है, तो ये भी आपको यहाँ से ध्यान रखना शाही लीची जो कि 2018 में जीआई टैग इन्हें दिया गया था, जो कि मुजफ्फरपुर से ही संबंधित है। नेक्स्ट होगा यहाँ पे हमारा दूसरा प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में बिहार के सीआरपीएफ जवान देवसंत कुमार को पुलिस वीरता पदक से सम्मानित किया गया है, वे बिहार के किस जिले से संबंधित है?
इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा वे बिहार के मुंगेर के रहने वाले हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर है। आपको इस प्रश्न पर बता दूं कि हाल ही में बिहार के मुंगेर जिले से संबंधित सीआरपीएफ जवान देव कुमार संत को उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए पुलिस वीरता पदक से सम्मानित किया गया है। आप यहां पर इनको इस इमेज में भी देख सकते हैं। आपको बता दूं कि देवसंत कुमार कुमार दिल्ली में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, यानी कि देवसंत कुमार को दिल्ली में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और एक प्रश्न यहां से आपका यह भी बन सकता है, यह दूसरी बार है जब राष्ट्रपति के पुलिस वीरता पदक से उन्हें सम्मानित किया गया है, जो कि संबंधित है बिहार के मुंगेर जिले से। अब यहाँ पर बात है मुंगेर जिले की, तो मुंगेर जिले के बारे में कुछ पॉइंट हम लोग देखेंगे, एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होंगे। बिहार के नौ प्रमंडल में से मुंगेर भी एक प्रमंडल है जिसका मुख्यालय अर्थात हेडक्वार्टर है मुंगेर। मुंगेर प्रमंडल के अंतर्गत आते हैं छह जिले, ये जिले हैं मुंगेर, खगड़िया, बेगूसराय, जमुई, लखीसराय और शेखपुरा। अब यहाँ पे ब्रैकेट में हमने ये छह क्यों लिखा, आपको ध्यान रखना मुंगेर जो जिला है ये बिहार के अन्य छह जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। ये पॉइंट यहाँ से आप ध्यान रखें, मुंगेर जिला की जो सीमा है ये अन्य छह जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। बिहार वाले मैप पर जब आप मुंगेर की स्थिति को ढूंढेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से मुंगेर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जो पड़ोसी मतलब कह सकते हैं जिले हैं, जो मैंने भी आपको बताया छह जिले जो कि कह सकते हैं मुंगेर के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। इनमें पहले नंबर पर है भागलपुर, दूसरे खगड़िया, तीसरा है बेगूसराय, चौथा लखीसराय, पांचवा जमुई, छठा है बांका। तो कुल मिलाकर छह जिले हैं जो कि कह सकते हैं मुंगेर के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। ये संबंधित चीजें आपको याद रखना चाहिए। इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अभी कल ही मैंने आपको बताया था कि पैंसठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा में एक प्रश्न पूछा गया था कि राजधानी पटना कितनी अन्य जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है, तो मैंने आपको बताया था नौ जिला इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट चलेंगे यहाँ पर हम अगले प्रश्न पे। ये अगला प्रश्न है कि हाल ही की घोषणा के अनुसार बिहार के कितने जिलों में चौबीस सौ बच्चों के लिए तीन सौ छप्पन करोड़ की बजट से तीन सौ छप्पन करोड़ के बजट से आवासीय विद्यालय बनाए जाएंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बारह जिलों। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि बिहार की राजधानी पटना के बिहटा समेत राज्य के बारह जिलों में चौबीस सौ बच्चों की पढ़ाई के लिए तीन सौ छप्पन दशमलव पाँच छह करोड़ की राशि खर्च कर आवासीय स्कूल का निर्माण किया जाएगा। अब ये आवासीय स्कूल किस प्रकार के होंगे, कैसी सुविधा यहाँ पर उपलब्ध होगी, वो आगे लिखा गया है। तो प्रत्येक जिले में पाँच एकड़ एरिया में, यानी कह सकते हैं पाँच एकड़ भूमि में लगभग उनतीस करोड़ की लागत से एक आवासीय स्कूल बनेगा और इसमें प्लेग्राउंड, टेनिस कोर्ट, एथलीट के लिए रनवे, बैडमिंटन कोर्ट, कैंटीन और लाइब्रेरी जैसी व्यवस्था होगी और जुलाई 2023 तक इस भवन निर्माण का कार्य पूरा होने की उम्मीद है। अब यहाँ पर एक प्रश्न आपके एग्जाम में यह भी बन सकता है कि वर्तमान में बिहार राज्य भवन निर्माण मंत्री कौन है, तो आपको ध्यान रखना अशोक चौधरी वर्तमान में बिहार राज्य भवन निर्माण मंत्री है। इसकी जानकारी हमने आपको कई दफा दिया है। हम यहाँ पर चलेंगे आज के इस वीडियो के चौथे प्रश्न पे। ये चौथा प्रश्न है कि हाल ही में भारत के कौन से हाईकोर्ट में एओआर अर्थात एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड सिस्टम समाप्त कर दिया गया है। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, बिहार के प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा पटना हाईकोर्ट अर्थात ऑप्शन नंबर सी। यहां पर अभी हाल ही में एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड सिस्टम को समाप्त किया गया। अब ये क्या है उसकी विस्तृत जानकारी आप आगे देखेंगे।
आपको बता दूं कि 12 सालों से चली आ रही एडवोकेट एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड अर्थात एओआर व्यवस्था को पटना हाईकोर्ट में समाप्त कर दिया गया। अर्थात अब कोई भी वकील हाईकोर्ट में अपना मुकदमा खुद दायर कर सकता है, ये आप यहाँ से ध्यान रखें। इसको समाप्त किया गया अभी हाल ही में 12 साल के बाद पटना हाईकोर्ट में। आपको यहाँ बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट की तर्ज पर पटना हाईकोर्ट में यह व्यवस्था वर्ष 2010 में लागू की गई थी। पटना हाईकोर्ट की बात आई है तो एक प्रश्न आपको ध्यान रखना चाहिए। हाल ही के दिनों मैंने आपको बताया था कि हाल ही में पटना हाईकोर्ट के नए जज के रूप में राजस्थान हाईकोर्ट के जज जस्टिस संजीव प्रकाश शर्मा ने शपथ ली है। पटना हाईकोर्ट की बात आई है तो एक प्रश्न आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हुए। इसकी स्थापना कब हुई थी? पटना हाईकोर्ट की स्थापना 3 फरवरी 1916 को हुई थी। बहुत बहुत मतलब बार एग्जाम में आपके पूछे गए हैं, बहुत मोस्ट कर सकते हैं रिपीटेड प्रश्न है। अब यहाँ पे हमारा अगला है पांचवा प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए किस कृति को चुना गया? इसका right answer tomb of sand अर्थात ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। आपको इस प्रश्न पर बता दूं कि लेखक गीतांजलि श्री की उपन्यास टॉम ऑफ सैंड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चुने जाने वाली पहली हिंदी भाषा की कृति बनी है। तो यहाँ से आपके प्रश्न इस प्रकार से भी बन सकते हैं कि पहली भारतीय हिंदी भाषा के उपन्यास कौन है जिन्हें कि अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चुना गया है। आपको ध्यान रखना चाहिए गीतांजलि श्री के उपन्यास टॉम ऑफ सैंड है, जो कि आप यहाँ पर इसके कवर इमेज को देख सकते हैं। हमने यहाँ पे आगे लिखा कि डेजी रॉकवेल द्वारा इस पुस्तक को अंग्रेजी में अनुवादित किया गया। इस पुस्तक की अगर बात करें या फिर इस पुरस्कार की बात करें तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार में पचास हजार पाउंड का साहित्यिक पुरस्कार दिया जाता है, जो कि लेखक और अनुवादक के बीच समान रूप से विभाजित होता है। तो ये भी पॉइंट यहाँ से ध्यान रखें। हालांकि अगले स्लाइड में हमने मैन बुकर पुरस्कार के बारे में डिटेल जानकारी लिखा है, आप चाहें तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट लेकर डिटेल चीजों को विस्तृत तौर पर याद रख सकते हैं। आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण होगा। हम यहाँ पर चलेंगे आज के इस वीडियो के अगले प्रश्न पे। ये अगला प्रश्न है छठा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में गॉफेन 303 नामक नया पृथ्वी अवलोकन उपग्रह लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में चीन सरकार के द्वारा इस उपग्रह को लॉन्च किया गया, जो कि आपको ध्यान रखना ये पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है जिसका नाम है गॉफेन 303। तो right answer option number D अर्थात चीन। आपको इस प्रश्न पर बता दूं कि हाल ही में चीन ने सफलतापूर्वक एक नया पृथ्वी अवलोकन उपग्रह गॉफेन 303 लॉन्च किया है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। हम यहाँ पर इस उपग्रह की बात करें तो गॉफेन 303 को लॉन्ग मार्च 4C rocket द्वारा जिउक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्च किया गया था। इस उपग्रह को लॉन्च करने के पीछे के उद्देश्य की बात करें तो यहाँ पर दो पॉइंट हमने लिखा है कि यह देश के समुद्री अधिकारों और हितों की रक्षा करने में मदद करेगा। इसके तहत उपग्रह द्वारा कैप्चर की जाने वाली छवियां समुद्री आपदाओं, गतिशील समुद्री पर्यावरण, पर्यावरण संरक्षण, समुद्री अनुसंधान, कृषि जल संरक्षण और मौसम विज्ञान की निगरानी में मदद करेगी। इसी सारे कह सकते हैं क्षेत्रों को ध्यान देते हुए भी हाल ही में ये उपग्रह को लॉन्च किया गया है, जो कि आपको ध्यान रखना चाहिए गॉफेन 303 एक कह सकते हैं पृथ्वी अवलोकन उपग्रह यानी कि सैटेलाइट है, जो कि अभी हाल ही में चीन सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला होगा हमारा सातवां प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर जुर्माना लगाया है? तो देखिए यहाँ पर अभी जो जुर्माना लगाया गया आरबीआई के द्वारा अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, तो कुल मिलाकर दो बैंकों पर यह कह सकते हैं जुर्माना लगाया गया है। एक तो है आईडीबीआई बैंक, दूसरा है एक्सिस बैंक। तो बीपीएससी के दृष्टिकोण से इसका जो फाइनल आंसर बनेगा ये बनेगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि उपयुक्त में से एक से अधिक। ये वाला सेक्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा, अर्थात फाइनल आंसर है ऑप्शन नंबर ई।
आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि हाल ही में आरबीआई ने आईडीबीआई बैंक और एक्सिस बैंक पर जुर्माना लगाया है। अब ये जुर्माना क्या है, कितने रुपए का लगाया गया है, वो यहाँ पर इसके कारण के साथ आप देखने वाले हैं। इन दोनों में से सबसे पहले हम बात करेंगे एक्सिस बैंक की। तो भारतीय रिजर्व बैंक अर्थात आरबीआई ने केवाईसी दिशा निर्देशों से संबंधित विभिन्न उल्लंघनों के लिए एक्सिस बैंक पर तिरानवे लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। ये आपको ध्यान रखना चाहिए क्या कारण था जो कि ये जुर्माना लगाया गया। तो केवाईसी दिशा निर्देश का उल्लंघन किया गया, जिस वजह से यहाँ पर कह सकते हैं एक्सिस बैंक पर ये तिरानवे लाख रुपए कह सकते हैं तकरीबन एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। अब यहाँ पे बात करें हम आईडीबीआई बैंक की, तो आपको ध्यान रखना है जबकि आईडीबीआई बैंक पर 90 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। इसके पीछे का रीजन यह है कि वाणिज्यिक बैंकों और चुनिंदा वित्तीय संस्थानों द्वारा धोखाधड़ी, वर्गीकरण और रिपोर्टिंग पर निर्देशों का अनुपालन न करने के लिए ये जुर्माना लगाया गया है। तो दोनों को यहाँ से आपको ध्यान रखना चाहिए कि एक्सिस बैंक पर तिरानवे लाख रुपए का जुर्माना, जबकि आईडीबीआई बैंक पर 90 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है आरबीआई के द्वारा, अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो ये भारत का सर्वोच्च बैंकिंग संस्था है, यानी कि सभी बैंकों का ये संचालक है। इसके बारे में हमने कुछ पॉइंट लिखा है जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हालांकि मैंने आपको कल भी इसके बारे में बताया था, यहाँ पर भी थोड़ा सा रिवीजन आपको करा दूं कि भारतीय रिजर्व बैंक की जो स्थापना हुई थी, ये भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना चाहिए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। और ये भारत का केंद्रीय बैंक है और ये भारत के सभी बैंकों का संचालक है और ये भारत की अर्थव्यवस्था को भी नियंत्रित करता है। रिजर्व बैंक की बात करें तो रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय प्रारंभ में कोलकाता में स्थापित किया गया था, जिसे कि उन्नीस सौ सैंतीस में अस्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित किया गया। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला है कि आरबीआई गवर्नर की नियुक्ति वित्त मंत्री की सलाह पर प्रधानमंत्री द्वारा की जा रही है या फिर की जाती है। अब यहाँ पे आगे लिखा गया इसके प्रतीक चिन्ह के बारे में, तो आरबीआई का जो प्रतीक चिन्ह है ये ताड़ का पेड़ और बाघ है, जो कि आप यहाँ पर आरबीआई के इस इमेज में कर सकते हैं, इस लोगो में भी देख सकते हैं। आरबीआई का जो मुख्यालय ये कह सकते हैं मुंबई में। आरबीआई का वर्तमान गवर्नर है शक्तिकांत दास और ये 25वें गवर्नर है और ये उर्जित पटेल की जगह पे है। तो आरबीआई से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनेंगे यहीं से आपके प्रश्न होंगे वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। यहाँ से आपको तमाम चीजों को नोट कर लेना है। और यहाँ पे ध्यान रखिए, अगर आप नोट नहीं कर सकते हैं, अभी जो मैंने आपको वीडियो का स्टार्टिंग बताया था कोर्स के बारे में, उस कोर्स में भी एक ऑफर भी चल रहा है, तो उसका भी आप लोग लाभ उठा सकते हैं और ऑफर के साथ यहाँ पर इसे ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। और इसी ध्यान रखिए, अगर आपको लगे कि इस सीरीज से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा, ठीक है। इस बात का यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के अगले प्रश्न पे। तो ये प्रश्न है कि हाल ही में एपीएमईए अर्थात एशिया प्रशांत, भारत, मध्य पूर्व और अफ्रीका के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Anish Chencha. Option number A यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि आईटी प्रमुख विप्रो लिमिटेड ने अनीस चेंचा को हाल ही में एपीएमईए अर्थात एशिया प्रशांत, भारत, मध्य पूर्व और अफ्रीका के सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। और यहाँ पर एक पॉइंट जो बनेगा वे एनएस बाला की जगह लेंगे, यानी कि इनसे पहले इस पद पर एनएस बाला थे।
अब यहाँ पे अगर बात करें विप्रो के एमडी और सीईओ की, तो आपको ध्यान रखना चाहिए विप्रो के एमडी और सीईओ वर्तमान समय में थियरी डेलापोर्टे हैं, जो कि आप यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। विप्रो की बात करें तो विप्रो लिमिटेड भारत की तीसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी है, जिसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना जो थी ये वर्ष 1966 में की गई थी। ये डिटेल जानकारी को आप ध्यान रखिए, कॉपी में जरूर नोट कीजिए। नेक्स्ट होगा यहाँ पर हमारा नवा प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में डीआरडीओ ने कहा सॉलिड फ्यूल डिटेक्टर रैमजेट तकनीक का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो यह परीक्षण अभी हाल ही में जो किया गया इसका राइट आंसर होगा चांदीपुर रेंज से इसका परीक्षण हुआ है, जो कि उड़ीसा के तट से हुआ है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इस प्रश्न की विस्तृत जानकारी आपको दे दूं कि डीआरडीओ ने हाल ही में 8 अप्रैल 2022 को उड़ीसा के तट पर एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर में कह सकते हैं सॉलिड फ्यूल डिटेक्टर रैमजेट बूस्टर का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अब ये कह सकते हैं ये क्या है, कैसे कार्य करता है, आप यहाँ पर आगे पॉइंट में देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि सॉलिड फ्यूल डिटेक्टर रैमजेट आधारित प्रणोदन अर्थात प्रोपल्सन मिसाइल को सुपरसोनिक गति से बहुत लंबी दूरी पर हवाई खतरे को रोकने में सक्षम बनाता है, जिसको लेकर अभी हाल ही में यह परीक्षण किया गया और यह सफलतापूर्वक परीक्षण है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें सॉलिड फ्यूल डिटेक्टर रैमजेट की, तो एक प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं, ये कहाँ पर तैयार किया गया या फिर किस, किसके द्वारा इसे विकसित किया गया। तो आपको ध्यान रखना चाहिए सॉलिड फ्यूल डिटेक्टर रैमजेट को रक्षा अनुसंधान एवं विकास प्रयोगशाला हैदराबाद द्वारा विकसित किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है ये वाला। हम चलेंगे आज के इस वीडियो के दसवें प्रश्न पे। ये दसवां प्रश्न है कि हाल ही में सीआरपीएफ वीरता दिवस कब मनाया गया है? तो राइट आंसर होगा सीआरपीएफ वीरता दिवस अभी हाल ही में 9 अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया। आपको बता दूं कि सीआरपीएफ वीरता दिवस हर साल 9 अप्रैल को गुजरात के कच्छ में कह सकते हैं गुजरात के कच्छ के रन में सरदार पोस्ट पर लड़ाई की याद में मनाया जाता है। आपको ध्यान रखना चाहिए प्रत्येक वर्ष 9 अप्रैल को मनाया जाता है और यहाँ पे इस वर्ष जो ये दिवस मनाया गया है, इस वर्ष सीआरपीएफ का संतावनवां यानी कि फिफ्टी सेवन्थ स्थापना दिवस मनाया गया। सीआरपीएफ की स्थापना की बात करें तो 1965 में इसकी स्थापना हुई थी। एक यहाँ पर ध्यान रखें सीआरपीएफ का जो फुल फॉर्म होता है होता है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। हालांकि सीआरपीएफ के रूप में जो इसकी स्थापना हुई थी ये 1965 में हुई थी, इससे पहले इसका नाम कुछ और था, उसकी जानकारी हमने यहाँ पर आपको आगे दिया है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अर्थात सीआरपीएफ, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को क्राउन रिप्रेजेंटेटिव के पुलिस के रूप में अस्तित्व में आया था। तो ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। हालांकि मूल रूप से अगर हम बात करें इसकी स्थापना की तो ये सीआरपीएफ की स्थापना 1965 में हुई थी और इस वर्ष 2022 में संतानवां स्थापना दिवस मनाया गया। नेक्स्ट होगा हमारा ग्यारहवां प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय में बैठने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? यह अभी बहुत ज्यादा खबरों में है, महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए साबित हो सकता है। इसका राइट आंसर होगा केतनजी ब्राउन जैक्सन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। आपको बता दूं कि हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका की सीनेट में केतनजी ब्राउन जैक्सन को देश की सर्वोच्च अदालत में बैठने वाली पहली अश्वेत महिला के रूप में नामित किया गया है। और आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त जज स्टीफन ब्रेयर की जगह लेंगे। तो यहाँ से यह भी प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे। हालांकि जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला है, जो कि आपको यहाँ पर इनका नाम ध्यान रखना है केतनजी ब्राउन जैक्सन, जो आप यहाँ पर इस इमेज में देख रहे हैं यही है केतनजी ब्राउन जैक्सन। और ये कह सकते हैं अमेरिका की अदालत में, सर्वोच्च अदालत में बैठने वाली पहली अश्वेत महिला है। जबकि यहाँ पर अगर हम बात करें थरगुड मार्शल और क्लेरेंस थॉमस के बाद केतनजी ब्राउन जैक्सन और तीसरा अश्वेत जज होगी। अगर हम बात करें सिर्फ अश्वेत जज की, यहाँ पे महिला और पुरुष कैटेगरी की हम बात नहीं कर रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना चाहिए इससे पहले दो पुरुष थे अश्वेत जो कि कह सकते हैं अमेरिका में सर्वोच्च अदालत के जज बने थे। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं थरगुड मार्शल और क्लेरेंस थॉमस के बाद ये तीसरी कह सकते हैं अश्वेत जज है जो कि अमेरिका के सर्वोच्च अदालत में बैठी है। अब यहाँ पे हमारा अगला होगा बारहवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि भारत सरकार ने देश की सुरक्षा के मद्देनजर चार पाकिस्तानी चैनल सहित कुल कितने यूट्यूब चैनल को बैन किया है? इसका right answer option number D यानी कि कुल मिला के बाईस। डिटेल जानकारी आपको दूं कि हाल ही में केंद्र सरकार ने देश की सुरक्षा के मद्देनजर मद्देनजर चार पाकिस्तानी चैनलों समेत कुल बाईस यूट्यूब चैनल को बैन किया है, ये ध्यान रखिए। और इसको लेकर अभी हाल ही में कह सकते हैं जो घोषणा हुई थी केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर के आदेश पर कह सकते हैं ये कार्रवाई की गई। तो ये डिटेल जानकारी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। हम चलेंगे आज के इस वीडियो के प्रश्न पे, लेकिन उससे पहले बता दूं कि जनवरी, फरवरी, मार्च ये तीनों महीने से संबंधित जो कि दो हज़ार बाईस का वन लाइनर करंट अफेयर्स का वीडियो हमने कह सकते हैं मंथली वाइज आपको रिविजन रिविजन पर्पज से प्रोवाइड किया है। आप चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, आपके लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। और वो सारे कह सकते हैं वीडियो का पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और साथ साथ BPSC Maker App पर भी ये आपको कोर्स के तहत प्रोवाइड किया जा रहा है। अपनी सुविधा के अनुसार इसे आप प्राप्त कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करें आज के इस वीडियो के प्रश्न पे, तो आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में बिहार के अरवल जिले के फिल्म निर्माता मुकुंद नारायण की किस शॉर्ट फिल्म को उनचालीसवें Busan international short film festival के लिए चयनित किया गया है? इसकी डिटेल जानकारी हमने आपको दिया है, बतलाइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। आप चाहें तो यहाँ पर विस्तृत तौर पर भी सारे चीज़ों को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं सारे कमेंट को पढ़ता हूँ और सभी का लगभग कर सकते हैं रिप्लाई देने का प्रयास भी करता हूँ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।